Hello guys, welcome to my channel gadgets of Ayurveda and health tips में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल है खतरे की घंटी, कम करने के लिए अपनाएं ये घरेलू उपाय। आजकल के समय में स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं बहुत अधिक बढ़ गई है। इन्हीं में से एक है हाई कोलेस्ट्रॉल की। इस समस्या से निपटने के लिए लोग अक्सर दवाइयों और इलाज का सहारा लेते हैं, जबकि जीवन शैली में हल्के बदलाव और कुछ घरेलू नुस्खों से इस समस्या से राहत पाई जा सकती है। बहुत से लोग कोलेस्ट्रॉल के बारे में तो जानते हैं, लेकिन ये नहीं जानते हैं कि असल में ये होता क्या है। आपको बता दें कि कोलेस्ट्रॉल एक तरह का फैट होता है जो खून में मौजूद होता है। कोलेस्ट्रॉल शरीर के अंदर बहुत से कार्यों के लिए जिम्मेदार होता है, जैसे सेल्स को लचीला बनाए रखने के लिए और विटामिन डी के संश्लेषण आदि के लिए। ज्ञात हो कि दो तरह के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, एक होता है एलडीएल और दूसरा होता है एचडीएल। एलडीएल कोलेस्ट्रॉल रक्त धमनियों में बाधा उत्पन्न कर हृदय को नुकसान पहुंचाता है, जबकि एचडीएल कोलेस्ट्रॉल आपके दिल का ख्याल रखने का कार्य करता है। कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का कारण केवल खराब जीवन शैली और बेकार खानपान ही नहीं, बल्कि इसके लिए फैमिली हिस्ट्री भी जिम्मेदार होती है। लेकिन स्वस्थ भोजन, हल्की एक्सरसाइज और जीवन शैली में बदलाव के ज़रिए इससे राहत पाई जा सकती है। घर से चींटियों भगाना हो या फिर चोट को जल्दी ठीक करना हो, इन सभी कार्यों में हल्दी का उपयोग किया जाता है। उसी तरह ये बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने का कार्य भी करती है। दरअसल हल्दी के अंदर पाए जाने वाले तत्व रक्त की धमनियों से कोलेस्ट्रॉल हटाने का कार्य करते हैं। इसके लिए आप चाहे तो हल्दी वाला दूध पी सकते हैं या फिर आप सुबह गर्म पानी के अंदर आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर सेवन कर सकते हैं। आजकल के समय में वज़न कम करने से लेकर मेटाबॉलिज्म बेहतर बनाने तक के लिए ग्रीन टी का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा हाल ही में हुई रिसर्च बताती है कि ग्रीन टी के अंदर पाए जाने वाले तत्व बैड कोलेस्ट्रॉल को तेज़ी से कम करने का कार्य करते हैं। अगर आपको इसका स्वाद पसंद नहीं है तो आप ग्रीन टी कैप्सूल का सेवन कर सकती हैं। अब बताती हूँ लहसुन के बारे में। लहसुन को पहले के समय में बहुत सी बीमारियों के उपचार के लिए इस्तेमाल किया जाता था। वही मॉडर्न जनरेशन के लोगों के लिए ये कोलेस्ट्रॉल कम करने का एक बेहतरीन तरीका भी है। लेकिन इसके लिए आपको सुबह के समय या रात को सोने से पहले इसे कच्चा खाना होगा। दरअसल इसके अंदर एलिसिन पाया जाता है जो कुल एलडीएल कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने में सक्षम होता है। अलसी के बीज या फ्लेक्स सीड्स आपकी पाचन क्रिया से लेकर आपके हृदय के लिए भी फायदेमंद होता है। इसके अंदर लिनोलेनिक एसिड और ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। ये आपके एलडीएल कोलेस्ट्रॉल कम करता है। ऐसे में आप इसका सेवन दूध या गर्म पानी के साथ कर सकते हैं। इसके लिए आप अलसी के बीज के पाउडर का भी उपयोग कर सकते हैं। फिश ऑयल को ओमेगा थ्री फैटी एसिड का एक बेहतरीन स्रोत माना जाता है।
आपको बता दें कि omega three fatty acid LDL cholesterol की मात्रा को कम करने का कार्य करता है। इसके लिए आप फिश का सेवन कर सकते हैं, जैसे लेक, सैल्मन, ट्राउट आदि। अब अगर आप वेजिटेरियन हैं तो दुखी मत हो, आप फिश ऑयल की 100 मिलीग्राम कैप्सूल का सेवन कर सकते हैं। सूखा धनिया या कोरिएंडर का इस्तेमाल अक्सर बहुत से पकवानों में किया जाता है, लेकिन बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो इसके फ़ायदों और इसके पोषक तत्वों के बारे में जानते हैं। आपको बता दें कि इसके अंदर vitamin A, vitamin C, folic acid और कई एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं। ये तत्व बैड कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर का रास्ता दिखाते हैं। अगर आप धनिए के लाभ उठाना चाहते हैं तो आप रोज़ाना एक चम्मच धनिया या धनिया पाउडर को दो मिनट तक पानी में उबालें और फिर इसे पिए। ये उपाय बैड कोलेस्ट्रॉल कम कर देगा। आप बताती हूँ आंवला के बारे में। आंवला के फायदे बालों को ही नहीं बल्कि हृदय पर भी देखे जाते हैं। दरअसल आंवला के अंदर अमीनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने का कार्य करते हैं। आप चाहे तो इसके लिए ताज़ा आंवले का सेवन करें या फिर एक चम्मच पाउडर गुनगुने पानी में डालकर पिए। ये आपको हृदय समस्याओं से बचाकर रखेगा। सेब का सिरका कोलेस्ट्रॉल समेत कई समस्याओं का अंत करने में सक्षम है। इसके लिए आप एक चम्मच सेब का सिरका लें और इसे पानी में अच्छी तरह मिलाकर पिए। इससे आपका कोलेस्ट्रॉल की समस्या भी हल होगी और आप सेहतमंद भी बने रहेंगे। तो गाइज़ आज की video main यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।